Welcome to the Gurukul Prep Daily Updates on 27th June. Daily update एक महत्वपूर्ण दिन। विश्व एमएसएमई दिवस 27 जून। विश्व एमएसएमई दिवस हर साल 27 जून को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2017 में दुनिया भर में समावेशी और सतत विकास को बढ़ावा देने में सूक्ष्म, लघु और मध्यम आकार के उद्यमों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए स्थापित किया गया था। एमएसएमई वैश्विक अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं क्योंकि वे रोजगार सृजन, गरीबी उन्मूलन और आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। उन्हें कई अर्थव्यवस्थाओं की रीढ़ माना जाता है, खासकर विकासशील देशों में। इस वर्ष इस दिवस का विषय है विभिन्न संकटों के समय में सतत विकास में तेजी लाने और गरीबी उन्मूलन के लिए सूक्ष्म, लघु और मध्यम आकार के उद्यमों एमएसएमई की शक्ति और लचीलेपन का लाभ उठाना। डेली अपडेट दो नियुक्ति। Anuj Tyagi HDFC Ergo General Insurance के MD और CEO नियुक्त। HDFC ERGO General Insurance ने Anuj Tyagi को नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पदोन्नत करने की घोषणा की। त्यागी रितेश कुमार की जगह लेंगे। त्यागी 2008 से कंपनी के साथ हैं और अपने कार्यकाल के दौरान कई कार्य कर चुके हैं। उन्हें अप्रैल 2023 में संयुक्त प्रबंध निदेशक के रूप में पदोन्नत किया गया था। कुमार 4 अक्टूबर से कंपनी के नए डिप्टी को बनने के अलावा अर्गो इंटरनेशनल के बोर्ड में शामिल होंगे और चीन, थाईलैंड और सिंगापुर जैसे एशियाई विकास बाजारों पर ध्यान केंद्रित करने के अलावा। यह नियुक्ति प्रशासनिक अनुमोदन और अर्गो इंटरनेशनल के पर्यवेक्षी बोर्ड की सहमति के अधीन है। डेली अपडेट तीन अर्थव्यवस्था। वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल ने Srinagar को चौथी भारतीय World Craft City नामित किया। Srinagar ने वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल डब्ल्यूसीसी से World Craft City WCC tag अर्जित किया है, जो एक गैर सरकारी संगठन है जो कारीगरों को सशक्त बनाने और विश्व स्तर पर शिल्प विरासत की रक्षा करने के लिए काम कर रहा है। इससे मध्य एशिया और ईरान में शिल्प केंद्रों के साथ कश्मीर के सदियों पुराने संबंधों के फिर से खुलने की संभावना है। चार हजार से अधिक वर्षों के लिखित इतिहास वाले शहर के लिए ताज़ा मान्यता ने एक ऐसी जगह पर स्पॉटलाइट डाल दी है जिसने विभिन्न कला क्षेत्रों, विशेष रूप से शॉल, कालीन, पेपर माचे आदि में उत्कृष्ट कृतियों का निर्माण किया है।
शिल्प दृश्य ने चौदहवीं शताब्दी में फारसी और मध्य एशियाई प्रचारकों और कारीगरों के आगमन के साथ एक बड़ा बदलाव देखा। डेली अपडेट चार, राष्ट्रीय। J.P. Nadda को Rajya Sabha में सदन का नेता नियुक्त किया गया। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री J.P. Nadda को पार्टी सहयोगी Piyush Goyal की जगह Rajya Sabha में सदन के नेता के रूप में नामित किया गया है, जिन्होंने हाल ही में संपन्न आम चुनावों में मुंबई उत्तर निर्वाचन क्षेत्र से जीतने के बाद Lok Sabha सांसद के रूप में शपथ ली थी। गोयल को 5 जुलाई 2010 को Rajya Sabha सांसद के रूप में चुना गया था और 14 जुलाई 2021 को सदन का नेता घोषित किया गया था। उन्हें 4 जून को Lok Sabha सांसद के रूप में चुना गया था और 24 जून को निचले सदन में शपथ ली गई थी। J.P. Nadda पहली बार 3 अप्रैल 2012 को Rajya Sabha के लिए चुने गए थे। डेली अपडेट पाँच, राष्ट्रीय। भारतीय मानक ब्यूरो ने भारत में EV सुरक्षा और गुणवत्ता बढ़ाने के लिए नए मानक पेश किए। भारतीय मानक ब्यूरो बिज ने एल, एम और एन श्रेणियों में इलेक्ट्रिक वाहनों की सुरक्षा बढ़ाने के उद्देश्य से दो नए दिशानिर्देश पेश किए। एल दोपहिया वाहनों को संदर्भित करता है, जबकि एम और एन श्रेणियां क्रमशः चार पहिया और माल ट्रकों के अनुरूप हैं। IS अठारह हजार पाँच सौ नब्बे, दो हज़ार चौबीस और IS अठारह हजार छह सौ छः दो हज़ार चौबीस नामक नियमों के ये नए सेट इलेक्ट्रिक कारों, बसों और ट्रकों के मुख्य भागों, विशेष रूप से पावर ट्रेन जिसमें मोटर और ट्रांसमिशन जैसे हिस्से शामिल हैं, पर ध्यान केंद्रित करते हैं। ये मानक देश में अधिक टिकाऊ, पर्यावरण के अनुकूल और कुशल परिवहन प्रणाली में संक्रमण को चलाने में महत्वपूर्ण हैं। डेली अपडेट छह, रक्षा। भारतीय सेना ने लद्दाख में पर्यटकों के लिए खोला खालूबार युद्ध स्मारक। लद्दाख में कारगिल युद्ध के नायकों को श्रद्धांजलि के रूप में भारतीय सेना ने खालूबार युद्ध स्मारक को पर्यटकों के लिए खोल दिया है। यह उद्घाटन समारोह फॉरएवर इन ऑपरेशंस डिवीजन के प्री कारगिल विजय दिवस समारोह का हिस्सा था, क्योंकि इस वर्ष देश 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस की 25वीं वर्षगांठ मनाएगा। प्रसिद्ध आर्यन घाटी में स्थित यह स्मारक उन सैनिकों की बहादुरी और बलिदान की याद दिलाता है जिन्होंने युद्ध के दौरान घाटी को पुनः प्राप्त करने के लिए लड़ाई लड़ी थी।
सीमा के पास एक शांत घाटी खालूबर कारगिल युद्ध के दौरान एक केंद्र बिंदु बन गई जब दुश्मन सेना ने इस पर कब्जा कर लिया था। डेली अपडेट सात राष्ट्रीय। Rahul Gandhi को Lok Sabha में विपक्ष का नेता नियुक्त किया गया। Congress महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा कि Rahul Gandhi को Lok Sabha में विपक्ष का नेता नियुक्त किया गया है। वेणुगोपाल ने कहा कि अन्य पदाधिकारियों पर फैसला बाद में किया जाएगा। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस फैसले की सराहना करते हुए कहा कि 18वीं Lok Sabha में जनता की सभा सही मायने में हर व्यक्ति की आकांक्षाओं को प्रतिबिंबित करेगी और Rahul Gandhi उनकी आवाज बनेंगे। कई नेताओं ने पद स्वीकार करने के लिए Rahul Gandhi की सराहना की और धन्यवाद दिया और उम्मीद जताई कि वह संसद में लोगों की आवाज बने रहेंगे। डेली अपडेट आठ खेल। भारत ने अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में 11 पदक जीते। भारत ने जॉर्डन के अम्मान में अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में अपने अभियान का शानदार समापन किया। युवा भारतीय दल ने चार स्वर्ण, दो रजत और पांच कांस्य पदक सहित कुल 11 पदक जीते। महिला पहलवानों ने चारों स्वर्ण पदक जीते। छियालीस किलोग्राम में दीपांशी मुस्कान, तिरपन किलोग्राम रजनीता, इकसठ किलोग्राम और मानसी लाठेर उनहत्तर किलोग्राम ने अपने अपने भार वर्गों में शानदार प्रदर्शन करते हुए स्वर्ण पदक जीता। राजा बाला को अपने श्रेष्ठ प्रयासों के बावजूद 40 किलोग्राम वर्ग में रजत से संतोष करना पड़ा। पुरुषों के मोर्चे पर समर्थ गजानन मकावे ने 55 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता। डेली अपडेट नौ खेल। Rohit Sharma टू जीरो अंतर्राष्ट्रीय में 200 छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए। Rohit Sharma सेंट लूसिया के Daren Sammy National Cricket Stadium में Australia के खिलाफ टू जीरो विश्व कप 2024 सुपर आठ ग्रुप एक मैच के दौरान टू जीरो अंतर्राष्ट्रीय में 200 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी बने। रोहित ने 41 गेंदों में बानवे रन बनाए और पारी में आठ छक्के लगाए, जिससे खेल के सबसे छोटे प्रारूप में उनकी कुल छक्के 203 हो गए। पारी के दौरान भारतीय सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर 40 और जोस बटलर 43 को पीछे छोड़ते हुए टू जीरो विश्व कप इतिहास में दूसरे सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ी भी बन गए। इस लिस्ट में रोहित क्रिस गेल के तिरसठ छक्कों के बाद दूसरे नंबर पर हैं।
डेली अपडेट 10 राज्य। हरियाणा सरकार ने ओबीसी वर्ग के लिए आरक्षण 15 परसेंट से बढ़ाकर 27 परसेंट कर दिया। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा कि इससे अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को रोजगार में महत्वपूर्ण लाभ मिलेगा और क्रीमी लेयर के लिए वार्षिक आय सीमा 6 लाख रुपए से बढ़ाकर 8 लाख रुपए करने की घोषणा की। सैनी गुरुग्राम में आयोजित ओबीसी मोर्चा सर्व समाज समरसता सम्मेलन में एक सभा को संबोधित कर रहे थे। यह कदम हरियाणा में अक्टूबर में होने वाले विधानसभा चुनाव से कुछ महीने पहले उठाया गया है। मुख्यमंत्री ने यह भी घोषणा की कि केंद्र सरकार की नीति के अनुसार ग्रुप ए और ग्रुप बी पदों में पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण, जो वर्तमान में 15 प्रतिशत है, को बढ़ाकर 27 प्रतिशत किया जाएगा।